नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरेंद्र सोनी और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel old coins wala। दोस्तों, आज के इस video में मैं आपको जानकारी दूंगा भारतीय इतिहास के एक रियासती सिक्के के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज़ादी से पहले भारत में बहुत सी रियासतें हुआ करती थी, जिन पर अलग-अलग राजाओं का शासन हुआ करता था। पूरे भारत में एक अंग्रेज़ों का राज्य हुआ करता था, लेकिन उसके अंतर्गत बहुत सी रियासतें हुआ करती थी जिन पर अलग-अलग राजाओं का शासन हुआ करता था। ऐसी ही एक रियासत थी गुजरात में कच्छ की। आज मैं आपको जिस सिक्के के बारे में बताने जा रहा हूँ वह है श्री खेंगार जी महाराज का कच्छ रियासत का पाँच कोरी का सिक्का। और उस समय अंग्रेज़ों के शासक George 5 का पूरे भारत में राज्य हुआ करता था। आज का यह video शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके इसे सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको video अच्छी लगे तो like और share करना न भूलें। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह video. George 5 के शासनकाल में भारतीय रियासत के कच्छ रियासत का श्री खेंगार जी महाराज तृतीय का यह सिक्का पाँच कोरी का। आइए शुरू करते हैं यह video. इस सिक्के की फिजिकल अपीयरेंस की बात करें तो यह सिक्का चांदी का बना होता था और इसमें तिरानवे दशमलव सात प्रतिशत चांदी होती थी। इसका वजन तेरह ग्राम आठ सौ सत्तर मिलीग्राम और इसका डायमीटर बत्तीस दशमलव चार पाँच एम एम होता था। इसकी मोटाई दो पॉइंट एक सात एम एम होती थी और यह एक गोलाकार सिक्का था। दोस्तों, अगर इस सिक्के की ओवरसाइड की बात करें तो इस पर बना हुआ है एक दो तरह के घेरे बने हुए हैं। इसमें एक तो ये बड़ा घेरा और दूसरा ये छोटा घेरा। इसके अंदर छोटे घेरे में एक त्रिशूल बना हुआ है और एक चंद्रमा बना हुआ है और इसके साथ ही बनी हुई है एक कटार। इसके नीचे देवनागरी में लिखा हुआ है कोरी पाँच कच्छ भुज और इसके नीचे ही लिखा हुआ है इसका वर्ष 1988। तो आप सोचते होंगे कि ये वर्ष 1988 में कौन से अंग्रेज़ों का शासन था या कौन से राजाओं का शासन था। तो ये मैं आपको बता दूं कि ये जो वर्ष लिखा गया है ये विक्रम संवत वर्ष है।
यानी कि जो आज के समय में जो जिसकी हम गणना करते हैं उसको हम एडी बोलते हैं, ईसा मसीह के से जो शुरू होता है। लेकिन ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये है विक्रम संवत का वर्ष 1988। तो आज के हिसाब से अगर हम ये इसकी गणना करें तो इसके अंदर से सतावन वर्ष कम हो जाते हैं, यानी यह वर्ष 1931 का सिक्का है। और इसके बाहर वाले घेरे में लिखा हुआ है महाराजा धीराज मिर्जा महाराव श्री khengarji सवाई बहादुर। महाराजा धीराज मिर्जा महाराव श्री khengarji सवाई बहादुर। और अब सिक्के की रिवर्स साइड की बात करते हैं। रिवर्स साइड में भी दो तरह के घेरे बने हुए हैं, एक बड़ा और एक छोटा। बाहर वाले घेरे में एक बहुत ही सुंदर जो आप देख पा रहे हैं कि ये एक बेल बूटी का जो डिज़ाइन बना रखा है, और इसके जो अंदर वाला घेरा, जो छोटा घेरा है, उसके अंदर लिखा हुआ है उर्दू भाषा में, जो ये लिखा हुआ है ये है george 5th। ये उर्दू भाषा में जब लिखते हैं ये इनका 5 है, ये है george 5th। और इसके नीचे ही लिखा हुआ है कैसरे हिंद। कैसरे हिंद का मतलब हिंद का शासक या एम्परर ऑफ इंडिया। और उसके नीचे ही ये लिखा हुआ है जरब, मतलब जिस मिनट में ये ठुका था भुज, तो ये वही लिखा हुआ और उसके साथ ही लिखा हुआ है इसका मिंटिंग ईयर, यानी कि 1931। तो यह वर्ष 1931 में जारी किया गया सिक्का है। दोस्तों, इस सिक्के की एक तीसरी साइड भी है जिस पर भी कुछ लिखा हुआ होता है। आइए देखते हैं वो कौन सी साइड है और क्या लिखा हुआ है। दोस्तों, इस पर भी इंग्लिश में लिखा हुआ है के यू टी सी एच कच्छ, और उसके बाद एक स्टार बना हुआ है और उसके बाद देवनागरी में कच्छ लिखा हुआ है, फिर दो स्टार बने हुए हैं और उसके बाद B H U J Bhuj लिखा हुआ है, फिर एक स्टार बना हुआ है, फिर एक स्टार बना हुआ है और उसके बाद देवनागरी में भुज लिखा हुआ है।
तो इसकी थिकनेस पर भी कच्छ और भुज इंग्लिश और देवनागरी में लिखे हुए हैं। दोस्तों, यह सिक्के दो तरह की छपाई में जारी किए गए थे। इनमें एक में जो ये आपको भुज दिख रहा है और ये जो घेरे से अंदर वाला घेरा है उससे इसका जो जय है वो थोड़ा दूरी पर है। और इसी तरह का एक सिक्का और जारी किया गया था जिसके अंदर ये जो जय है भुज का, वो जो अंदर वाला घेरा है इसके ये टच करता है। तो इस सिक्के में भी दो तरह की वैरायटी आपको देखने को मिलती है। दोस्तों, कच्छ में जो कोरी के सिक्के चलन में थे, इसी स्टाइल के जो भी सिक्के हुआ करते थे, उनके अंदर हाफ कोरी का सिक्का, एक कोरी का सिक्का, ढाई कोरी का सिक्का और पाँच कोरी के सिक्के चला करते थे। और आज के इस video में हमने जानकारी ली है पाँच कोरी के सिक्के के बारे में। तो आइए अब इसकी कीमत के बारे में भी जान लेते हैं। वर्तमान में इन सिक्कों की कीमत बारह सौ रुपये से लेकर तीन हज़ार रुपये तक उनकी कंडीशन के हिसाब से है। यानी कि फ़ाइन क्वालिटी से लेकर यूएनसी कंडीशन तक का सिक्का आपको बारह सौ रुपये से लेकर तीन हज़ार रुपये तक दिला सकता है। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा यह आज का video? अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और share करना न भूलें। इसके साथ ही आप मुझसे Instagram पर भी जुड़ सकते हैं, जिस पर मैंने सिक्कों की बहुत सी जानकारियाँ और उनकी फ़ोटो लगा रखी है। अगर आपको उन सिक्कों के बारे में अधिक जानना हो तो आप मेरे से Instagram पर कनेक्ट हो सकते हैं और आप वहाँ पर कोई सवाल पूछ सकते हैं। अगर आपको किसी सिक्के पर, ख़ास सिक्के पर कोई video चाहिए तो मैं आपके लिए वो video भी बनाऊंगा। तो दोस्तों, फॉलो करिए मुझे Instagram पर भी। मिलते हैं अगले किसी video में किसी दूसरे सिक्के के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।